नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको वीडियो में दिखाए गए मिरर को कैसे मैंने डेकोरेट किया है ये दिखाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने पुराने कॉपी के कुछ पेपर्स लिया है। एक एक पेपर को मैं आधे हिस्से में काटी हूँ और एक पतले से स्टिक को लेके मैं पेपर स्ट्रॉ बना रही हूँ। आप वीडियो में देख सकते हो कैसे मैं हाथ को घुमाते हुए और वो स्टिक को घुमाते हुए पेपर स्ट्रॉ बना रही हूँ। पतला स्टिक लेना ताकि आपका पेपर स्ट्रॉ पतला बने। ऐसे मैंने बहुत सारे पेपर स्ट्रॉ बनाया है। पेपर स्ट्रॉ के आगे और पीछे वाला हिस्सा थोड़ा वीक होता है जिसको मैं काट दे रही हूँ। मैंने ऐसे 13 सेंटीमीटर का स्टिक काटा है। सारे स्टिक को एक ही साइज़ में काटा है। अब मैं कार्डबोर्ड ले रही हूँ जो कि मेरे मिरर के साइज़ के बराबर है। उसमें भी मैं ये सारे पेपर स्ट्रॉ चिपकाने वाली हूँ। पेपर स्ट्रॉ का जो हिस्सा कार्डबोर्ड के साथ चिपकेगा उसको थोड़ा हाथ से दबा के फ्लैट बना दीजिएगा ताकि वो गम से अच्छे से चिपक जाए। अब मैं और कुछ पेपर स्ट्रॉ लेके ऐसे ही मैं लगा रही हूँ ताकि एक पैटर्न अपने आप बन जाए। आपकी मर्जी, आप जैसे चाहो वैसे पेपर स्ट्रॉ को चिपका सकते हो। आप वीडियो में देख सकते हो मैं कैसे एक एक पेपर स्ट्रॉ को रख रही हूँ। अब मैं सबको ग्लू के साथ चिपका दूँगी। अब मैं एक पानी और ग्लू इक्वल क्वांटिटी का लेके उसके ऊपर एक कोटिंग दे रही हूँ ताकि पेपर स्ट्रॉ और अच्छे से चिपक जाए और थोड़ा स्ट्रॉन्ग बन जाए। पेपर को पानी और ग्लू से कवर करने से आपका जो पेपर है वो थोड़ा और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। अब मैं गोल्डन कलर बना रही हूँ। उसके लिए मैंने गोल्डन कलर का डस्ट मिलता है और उसमें ग्लू मिला के ये गोल्डन कलर बनाया है। सबसे पहले मैं पीछे वाला हिस्सा पेंट कर रही हूँ। जब ये सूख जाए तब मैं आगे वाला हिस्सा गोल्डन पेंट करूँगी। अब आप देख सकते हो मैं आगे वाला हिस्से को भी गोल्डन पेंट कर रही हूँ। अब मैं एक छोटा सा पेपर स्ट्रॉ ले रही हूँ। इसमें मैं लाइलॉन थ्रेड को बांधूंगी और इसको कार्डबोर्ड के साथ चिपका दूंगी। आप वीडियो में देख सकते हो मैं एक लाइलॉन थ्रेड ली हूँ और उसको मैं अभी वो पेपर स्ट्रॉ के साथ बांधूंगी और पेपर स्ट्रॉ को कार्डबोर्ड में चिपका दूंगी, जिससे कि हमें मिरर को वॉल में हैंग करने में मदद मिले।
गोल्डन कलर सूखने के बाद मैं उसके ऊपर वुड पॉलिश का एक कोटिंग दे रही हूँ जो कि ट्रांसपेरेंट होता है। गोल्डन कलर जो है कुछ दिनों के बाद फीका पड़ जाता है, इसलिए मैं इसके ऊपर ये कोटिंग दे रही हूँ और ये एक मेटल लुक भी लेके आता है। आप पूरे फ्रेम को अच्छे से ग्लॉसी पेंट से पेंट कर दीजिएगा। अब हमारा मिरर को कार्डबोर्ड के ऊपर चिपका देंगे और ऊपर वाला जो पॉलीथीन है उसको हटा देंगे। मिरर को और अच्छा दिखने के लिए मैं कुछ मोतियाँ चिपका रही हूँ ऊपर और नीचे के तरफ। आप चाहो तो पूरा बॉर्डर में मोतियाँ लगा सकते हो। मुझे आधा अच्छा लगा इसलिए मैंने दोनों तरफ आधा ही लगाया है। इक्वल क्वांटिटी का मैंने मोती लगाया है ऊपर और नीचे के तरफ। आप वीडियो में देख सकते हो जैसे मैं फेविकॉल से चिपका रही हूँ। आप चाहो तो फेविक्विक भी यूज़ कर सकते हो। लीजिए दोस्तों, अब हमारा मिरर डेकोरेट हो गया। मेरा ये मिरर आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।